Students and welcome you all in our online learning platform BHU Pathshala. आप लोगों के लिए एक नई सीरीज स्टार्ट की गई है जो कि previous year solve question papers की होगी। ओके, प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन पेपर्स हैं उनमें से हम एक एक क्वेश्चंस को उठाएंगे और उन्हें अच्छे से एक्सप्लेन करके सॉल्व करेंगे। तो ऐसी ये सीरीज होने वाली है जिसमें हम लोग सारे क्वेश्चंस को एक्सप्लेन वे में सॉल्व करेंगे और आपको यहाँ पे पांचों सब्जेक्ट्स के क्वेश्चंस मिल जाएंगे, जो कि एंट्रेंस के पांचों सब्जेक्ट हैं उन सभी के क्वेश्चंस मिल जाएंगे इसी सीरीज़ में। ओके, तो लास्ट टेन ईयर्स के क्वेश्चंस होंगे, दो हज़ार ग्यारह से बीस तक के जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं उनको हम लोग सॉल्व करेंगे और ये सीरीज जितने भी BHU पाठशाला के मेंटर्स हैं सबके द्वारा संचालित की जाएगी। तो इस सीरीज़ को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और इस सीरीज़ को हम लोग आगे बढ़ाएंगे और अच्छे से इस सीरीज़ को सॉल्व करेंगे। इससे पहले मैं अभी आपको बता देना चाहता हूं कि जो भी इस समय अफवाह, अफवाह कह सकते हैं, न्यूज़ जो इस समय कुछ ज़्यादा ही फैल रही है वो है मेरिट बेस्ड एडमिशन की। तो ऐसा कोई भी आप लोग वर्डन मत लीजिए, मेरिट बेस्ड एडमिशन नहीं होने वाला है। बहुत ही कम प्रोबेबिलिटीज़ हैं कि ऐसा हो, क्योंकि इससे पहले दो हज़ार बीस में भी ऐसी न्यूज़ बहुत ही ज़्यादा फैली थी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं था, एंट्रेंस हुआ था। तो एंट्रेंस आपका, आपके एंट्रेंस होने की प्रोबेबिलिटी नाइन्टी नाइन परसेंट है और मेरिट बेस होने की प्रोबेबिलिटी सिर्फ एक परसेंट है। तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला, आप लोग बस पूरा फोकस अपना पढ़ाई की तरफ डालिए। एंट्रेंस आपका होगा, जैसे ही सिचुएशंस नॉर्मल होंगी आपका एंट्रेंस होगा। तो चलिए देखते हैं, क्वेश्चंस को देखते हैं और क्वेश्चंस को हम लोग अच्छे से सॉल्व करते हैं। क्वेश्चंस को देखने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं हमारे ऑनलाइन कोर्सेज में तो आप इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है जो कि दो हज़ार बीस में ही पूछा गया था, which country does not come under South Asia. South Asia में कौन सी कंट्री नहीं आती? तो साउथ एशिया जैसे ही माइंड में आए, आपके माइंड में एक ऑर्गेनाइजेशन आ रही होगी जिसका नाम क्या है, सार्क। सार्क या बोल सकते हैं हम लोग दक्षेस, सार्क या दक्षेस इसको हिंदी में बोला जाता है। तो सबसे पहले हमें इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जानना ज़रूरी है। ये ऑर्गेनाइजेशन आप जान लेंगे तो ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से आप अटेम्प्ट कर लेंगे। तो साउथ एशिया की जितनी भी कंट्रीज़ हैं उनको मिला करके सार्क का गठन किया गया है। सार्क यानी दक्षेस का गठन किया गया है। इसका फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Cooperation, for Regional Cooperation यानी क्षेत्रीय सहसंबंध के लिए जो है ये संगठन बनाया गया है। इसका फॉर्मेशन पूछेगा तो आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी, आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी का इसका फॉर्मेशन हुआ था। कहाँ हुआ था? तो ढाका, बांग्लादेश। ढाका के कहाँ हुआ था? बांग्लादेश में हुआ था, लेकिन हेडक्वार्टर इसका काठमांडू नेपाल में है। और इसकी जो सदस्य देश हैं यानी इसे हम लोग कंट्रीज़ बोल सकते हैं जो इस संगठन में अपना इन्वॉल्वमेंट रखती हैं, वो आठ कंट्रीज़ हैं। यानी साउथ एशिया में कितनी कंट्रीज़ आती हैं? आठ कंट्रीज़ आती हैं, इंडिया, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। तो चलिए इसे एक बार हम लोग मैप में देख लेते हैं तो ये आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
मैप में देखेंगे तो ये है नेपाल। नेपाल में इसका क्या है, हेडक्वार्टर है। कहाँ पे है? तो काठमांडू। यह इंडिया इसका सदस्य देश है। सदस्य देश है, एज अ बिग ब्रदर काम करता है इस ऑर्गेनाइजेशन के लिए, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा इकोनॉमी ये सब लिए हुए हैं इस ऑर्गेनाइजेशन में। पाकिस्तान, पाकिस्तान इसका मेंबर है, अफगानिस्तान इसका मेंबर है, भूटान इसका मेंबर है, बांग्लादेश, बांग्लादेश के बारे में बताया, इसी के ढाका शहर में जो कि बांग्लादेश की राजधानी है, यहाँ पे इसका क्या हुआ था, गठन हुआ था। और उसके बाद मालदीव, ये और श्रीलंका, ये जो हैं ये आठ कंट्रीज़ दक्षिण एशिया में आती हैं। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन कहाँ क्रिएट होता है, मालदीव। अब मालदीव एक्चुअली इस साइड पर जाता है तो आप लोग सोचते होंगे कि मालदीव जो है इसका पार्ट नहीं है, लेकिन मालदीव इसका पार्ट है, जबकि म्यांमार जो है इसका पार्ट नहीं है। तो यहाँ से लेके म्यांमार आसियान का पार्ट है। तो यही म्यांमार में लोगों को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, आप लोग अब यहाँ देख के अच्छे से लगा सकते हैं। साउथ एशिया में मैंने कौन कौन सी कंट्रीज़ आपको बताई, भूटान भी बताया, मालदीव भी बताया, नेपाल भी बताया, लेकिन मैंने म्यांमार आपको नहीं बताया। तो म्यांमार किसका पार्ट है, तो म्यांमार आसियान का पार्ट है। किसका पार्ट है, आसियान का पार्ट है। ओके, लेकिन आसियान के बारे में हम डिटेल से नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, जब भी क्वेश्चन आएगा तब हम आसियान के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। तो I think ये क्वेश्चन आपको क्लियर होगा, आपने दक्षिण के बारे में अच्छे से जाना, इससे बाहर दक्षिण से कुछ भी नहीं पूछेगा। तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से पता चला। मैंने मैप भी लगा दिया है जिससे आपको अच्छे से विजुअलाइजेशन अच्छा हुआ और आप मैप के थ्रू अच्छे से इसे याद कर पाएँ। तो आपको सार्क के बारे में अच्छे से क्लियर होगा होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है अपना रीजनिंग से है, रीजनिंग से रिलेटेड हमारा क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन में हम लोग देखेंगे ये श्रृंखला का क्वेश्चन है, जो कि सीरीज़ का क्वेश्चन है। सीरीज़ के क्वेश्चन में क्या होता है, हमको एक, एक क्रम होता है, उसी को ढूंढना होता है। तो इसमें कौन सा क्रम है इसको हमको ढूंढना है। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ सारे नंबर कहीं ना कहीं किसी न किसी संख्या के क्यूब है, घन है। ओके, तो ये देखिए एक जो है ये एक का घन है, आठ जो है आठ दो का घन है। तो यहाँ पे क्या सीरीज चल रही है, क्यूब की सीरीज चल रही है, यानी घन की सीरीज चल रही है। तो ये देखिए आप यहाँ पर ये इसका सॉल्व होगा। जैसे फर्स्ट संख्या दी गई थी एक, ये किसका क्यूब है, वन का क्यूब है। एट जो है टू का क्यूब है, ट्वेंटी सेवन थ्री का क्यूब है। ऐसे ही चल रहा है, one two three four five six seven, ठीक, यानी ऐसी क्रम में ये लोग क्यूब करते जा रहे हैं। तो सेवन के बाद, सिक्स के बाद किसका नंबर आता है, सेवन का नंबर आता है। तो जब हम सेवन का क्यूब करेंगे तो हमें मिलेगा ये तीन सौ तैंतालीस, यानी थ्री फोर्टी थ्री मिलेगा, जो कि इसका सही आंसर होगा। तो इसका सीरीज़ हम लोग आ, क्या पता चला कि ये क्या किया गया है, सभी संख्याओं का यानी क्रम से एक से लेकर के सात तक की संख्याओं का क्या है, ये क्यूब है। ये एक का क्यूब है, ये दो का क्यूब है, तीन का, चार का, पाँच का, छः का, तो ये किसका होगा, सात का क्यूब होगा। सात का क्यूब क्या हो जाएगा, थ्री फोर्टी थ्री। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, थ्री फोर्टी थ्री। तो सीरीज़ के जितने भी क्वेश्चन होते हैं इसमें आपको एक जर्नल क्रम यानी एक कर, कह सकते हैं एक ऑर्डर देखना होता है और ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से अटेम्प्ट हो जाते हैं अगर आपको ऑर्डर अच्छे से पता चल गया तो। तो इसका मैंने एक्सप्लेनेशन भी लिख दिया है क्वेश्चन को सॉल्व करके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य के प्रारंभिक काल के लिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा प्रदत्त नाम है। लैंग्वेज पेपर्स में दो पेपर्स होते हैं, एक होता है हिंदी, एक होता है इंग्लिश। कुछ लोग हिंदी लेते हैं, कुछ लोग इंग्लिश लेते हैं। तीस तीस क्वेश्चंस आपको दोनों में करने रहते हैं। तो ये उनके लिए जिन्होंने हिंदी को एज आ सब्जेक्ट ले रखा है एंट्रेंस में देने के लिए। तो क्वेश्चन क्या है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा कौन सा नाम दिया गया था प्रारंभिक काल को? तो चलिए हम लोग इसको पहले एक्सप्लेन करके देखते हैं कि क्या-क्या नाम दिए गए थे। ओके, बहुत सारे नाम दिए गए थे, आप उन सबको पता कर लेंगे तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का आराम से पता चल जाएगा। प्रारंभिक काल, काल जो है इसकी थोड़ा ऑथेंटिक डेट मानी जाती है 650 से 385। ये ऑथेंटिक है और भी बहुत सारी बुक्स में आपको डिफरेंट डिफरेंट मिल जाएगा, तो इस पर ज़्यादा नहीं जाना है। ये थोड़ा ऑथेंटिक है और भी चीज़ें हैं, जितने भी स्कॉलर्स आए उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट बताया, तो ये सब स्कॉलर्स के हिसाब से होते हैं। नेक्स्ट देखिए, तो इसको रामचंद्र शुक्ल जी ने क्या कहा था? वीर गाथा काल कहा था। क्या कहा था? वीर गाथा काल। अगर सिद्ध सामंत काल की बात आ जाएगी तो राहुल सांकृत्यायन जी ने इसे सिद्ध सामंत काल कहा था। आदिकाल कहा था आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। बीजोपन काल कहा था महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने। तो इतने नाम दिए गए थे और इतने ये जो लेखक थे इनके द्वारा दिए गए थे। तो चलिए क्वेश्चन की ओर देखते हैं। क्वेश्चन क्या था कि रामचंद्र शुक्ल जी ने कौन सा नाम दिया था? तो क्या दिया था उन्होंने? वीर गाथा काल। अगर आपसे पूछ ले नामकरण की पद्धति किसने स्टार्ट की थी, एक एडिशनल क्वेश्चन है मैं आपको बता रहा हूँ, तो इसका आंसर हो जाएगा ग्रियर्सन। ग्रियर्सन ने हमारे यहाँ नामकरण की पद्धति स्टार्ट की थी। आ, और भी देख लेते हैं ऑप्शन। आदिकाल, आदिकाल मैंने आपको बताया किसने दिया था? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। सिद्ध सामंत काल, सिद्ध सामंत काल मैंने अभी आपको बताया, यहाँ पे मैंने सारा लिख दिया है, आप यहाँ से अच्छे से देख सकते हैं। राहुल सांकृत्यायन, तो इन सभी ने ये प्रारंभिक काल के ये जो नाम है इनको दिया। तो I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से पता चला होगा, अच्छे से आपने इसको सॉल्व किया होगा, अटेम्प्ट किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गायक में सही संधि विच्छेद क्या है? तो गायक में सही संधि विच्छेद है गय धन अका। लेकिन ऐसे आप जान लोगे तो ये चीज़ रटना हो जाएगी। अगर आप रट लोगे गायक में संधि विच्छेद क्या है, गय धन अका, तो ये चीज़ रट लोगे, लेकिन रटना नहीं है, हमको समझना है, कॉन्सेप्ट को समझिए। गायक की कौन सी संधि है, अभी यहीं पे आपसे पूछ ले गायक में कौन सी संधि है, संधि विच्छेद ना पूछ करके, तो कौन सी संधि है, तो यहाँ पे अयादि संधि है। तो अयाद संधि क्या होती है, चलिए उसके बारे में जानते हैं हम लोग। अयादि संधि है, अयाद संधि होती है जब ए ए ओ ओ, ये जो स्वर है ए ए ओ ओ, इसके बाद कोई और स्वर आ जाए, कोई भिन्न स्वर आ जाए तो क्या होता है। अब जैसे ए आ गया और उसके बाद कोई स्वर आया तो उसका क्या बन जाएगा, आय बन जाएगा, आय बन जाएगा। ए आया बड़ा ए तो और उसके बाद कोई स्वर आया तो उसका आय हो जाएगा। ओ के बाद कोई स्वर आया तो औ हो जाएगा, ओ के बाद कोई स्वर आया तो आ हो जाएगा। एक मैं आपको एक सिंपल सी ट्रिक बताता हूँ इसको याद करने की। अगर कहीं भी आपको शब्द के बीच में आए, आए, औ, आओ ये देखने को मिल जाए, आए आओ, तो वहाँ पे कौन सी संधि होगी, कौन सी संधि होगी वहाँ पे, अयादि संधि होगी। तो ये चीज़ बीच में आपको या या वा वा यानी आए आए आओ आओ, इनका थोड़ा प्रोनाउंसिएशन होता हुआ आपको मिलेगा, तो वहाँ पे कौन सी संधि हो जाएगी, अयादि संधि हो जाएगी। तो यहाँ पर इसमें भी कौन सी संधि है, अयादि संधि। देखिए कैसे होगी। गायक, गायक में सही संधि, इसमें बीच में क्या आ रहा है, गायक आय आ रहा है ना, इसमें बीच में आय आ रहा है। तो आय मैंने आपको कौन से रूल के लिए बताया था, आय मैंने आपको रूल बताया था ए प्लस कोई स्वर, तो यहाँ पे हो जाएगा ए, यानी ये देखिए ए प्लस स्वर, स्वर के जहाँ पे क्या है, आ है, आ जो है ये स्वर के जहाँ पे आ गया है, ये जो है ये मात्रा है किसकी, ए की, ठीक। तो ये क्या है, ए, तो ए के बाद कोई स्वर आया है तो इसका क्या बन गया है, इज इक्वल टू क्या बन गया है, आय बन गया है, आय हो गया है, तो यही जाके बन गया है गायक, ठीक। तो ये हो गई आपकी संधि विच्छेद। आई होप आपको अयादि संधि अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अयादि संधि का ये रूल आप याद कर लीजिए, अयादि संधि से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आपसे गलत नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैथ से। क्वेश्चन है three numbers are in a ratio of four ratio five ratio six, their average is twenty five, the largest number is, the largest number कौन सा होगा। कह रहा है कि तीन संख्याएं चार अनुपाते पाँच अनुपाते छः के अनुपात में है तथा उनका औसत औसत पच्चीस है, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। तो देखिए यहाँ पे रेशियो, रेशियो जो दिया गया है इसी को हम x मान करके कर लेंगे। तो संख्या मान लेंगे, संख्याएं होंगी four x, five x, six x, okay, ये रेशियो है, ये हम संख्याएं मान लेंगे। और एवरेज दिया गया है पच्चीस, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि तीनों संख्याओं का एवरेज पच्चीस है और तो तीनों संख्याओं का योग क्या होगा, तीनों संख्याओं का योग क्या होगा, तो तीनों संख्याओं का योग क्या हो जाएगा, पच्चीस मल्टीप्लाई थ्री, पच्चीस मल्टीप्लाई थ्री यानी पचहत्तर जो होगा तीनों संख्याओं का योग हो जाएगा। तो यहाँ से हम लोग निकाल लेंगे तीनों संख्याओं का योग क्या हो गया, पचहत्तर हो गया। तो जो मैंने आपको संख्याएं बताई थी four x, five x, six x, ये अनुपात है ना, four ratio five ratio six, तो इनको हम लोग ऐड करेंगे तो ये सेवेंटी फाइव हो जाएगा। इसको हम लोग ऐड करेंगे तो fifteen x is equal to seventy five, x का मान जो आ जाएगा फाइव। लेकिन आपको यहाँ नहीं रुकना है, एक्स का मान नहीं पता करना आपको, क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़िएगा तो पूछ रहा है सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, तो सबसे बड़ी संख्या है सिक्स एक्स। तो यहाँ पे सिक्स इंटू एक्स यानी एक्स के जहाँ पे हम क्या रखेंगे फाइव, तो सिक्स को हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा हमारा आंसर थर्टी। तो थर्टी इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। तो तीस क्या हो जाएगा सही। ये तो एक लॉन्ग वे था, अगर आपको शॉर्ट वे में अगर आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस किए रहेंगे तो आप तुरंत, ये दस को सेकंड का भी क्वेश्चन नहीं है। आपको क्या करना है, सबको जोड़ना है, सिक्स फाइव फोर इनको जोड़ना है तो क्या आ जाएगा पंद्रह रेशियो, पंद्रह रेशियो आ गया, सारे रेशियो को जोड़ दिया। पच्चीस का एवरेज है तो तीन का क्या हो जाएगा पचहत्तर, पचहत्तर दिनों का योग हो जाएगा, एक रेशियो बराबर आ जाएगा, पंद्रह को पचहत्तर से हम लोग कर देंगे डिवाइड, तो एक रेशियो क्या आ जाएगा, एक रेशियो बराबर फाइव आ जाएगा। तो सबसे बड़ा जो होगा सिक्स रेशियो होगा, तो सिक्स को फाइव से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो थर्टी आ जाएगा। तो ये अगर आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस किए रहेंगे तो बहुत ही शॉर्ट में भी कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आई थिंक आपको क्लियर हुआ होगा, ये ऐसे ही क्वेश्चन था। आप एक बार और इसे लगाने की कोशिश करें। मैथ के क्वेश्चन जितने बार प्रैक्टिस करेंगे आपको उतना ही ज़्यादा उसमें क्लियरिटी आएगी, उतना ही ज़्यादा वो क्लियर होता चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन कांग्रेस ने किसकी विफलता के बाद शुरू किया था? तो चलिए हम लोग पहले जानते हैं भारत छोड़ो आंदोलन था क्या, उसके बाद हम लोग जानते हैं। आप अगर भारत छोड़ो आंदोलन का ये बैकग्राउंड ये सब जान लेंगे तो ये क्वेश्चन आराम से आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो देखते हैं भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन इसको अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। ओके, अगस्त क्रांति इन सब के नाम से भी जाना जाता है। तो उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ बयालीस में क्रिप्स मिशन आया था। किस चीज़ के लिए आया था? तो इंडिया को डोमिनियन स्टेटस देने के लिए आया था। लेकिन इसने क्या कहा था, जब वर्ल्ड वार में आप लोग हमारी मदद करेंगे और वर्ल्ड वार टू ख़त्म हो जाएगा तब हम लोग आपको डोमिनियन स्टेटस देंगे। लेकिन ये चीज़ क्या हुआ, गांधी जी को मंजूर नहीं हुई, तो इन्होंने इसको क्या कह दिया, पोस्ट डेटेड चेक कह दिया। पोस्ट डेटेड किस लिए कहा था आपको पता चला कि इसने कहा था कि वर्ल्ड वार के बाद सारी शर्तें मानी जाएगी, इसलिए इन्होंने पोस्ट डेटेड चेक कहा गांधी जी ने। लेकिन यहीं पे आ जाए post dated cheque of insolvent bank, तो वो किसने कहा था, नेहरू जी ने कहा था। तो दो चीज़ें याद रखिए, उत्तर तिथीय चेक और डूबते हुए बैंक का उत्तर तिथीय चेक, ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, अलग-अलग लोगों द्वारा कही गई बातें हैं। एक गांधी जी ने कहा है तो एक नेहरू जी ने कहा है। तो क्रिप्स मिशन ये हुआ, क्रिप्स मिशन फेल हो गया। ओके, क्रिप्स मिशन टोटली क्या हो गया, फेल हो गया। तो उसके बाद आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को, आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को प्लानिंग पहले से ही बन चुकी थी क्विट इंडिया मूवमेंट की। क्विट इंडिया मूवमेंट की प्लानिंग बहुत पहले से बन चुकी थी, लेकिन फिर आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को रेजोल्यूशन पास कराने के लिए मुंबई सेशन हुआ। मुंबई सेशन में ही गांधी जी ने एक सभा एकत्रित हुई, उसमें गांधी जी ने डू और डाई, करो या मरो का नारा दिया और रेजोल्यूशन को पास कराया। क्विट इंडिया मूवमेंट का रेजोल्यूशन क्या हुआ, कांग्रेस में आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को पास हो गया। तो जैसे ही रेजोल्यूशन पास हुआ, जो अंग्रेज़ अधिकारी थे उनके पास भी कहीं ना कहीं भनक पहुंच चुकी थी कि ऐसा एक मास मूवमेंट इंडिया में होने वाला है। तो जैसे ही रेजोल्यूशन पास हुआ, दिन में रेजोल्यूशन पास हुआ और उसी की रात को, आठ अगस्त की रात को ही अंग्रेज़ों ने क्या किया, अंग्रेज़ों ने जीरो आवर ऑपरेशन चलाया। कौन सा ऑपरेशन चलाया आपसे पूछा जा सकता है, तो ऑपरेशन का नाम था zero hour operation. Zero hour operation चलाया और उसके तहत जितने भी बड़े नेता थे, जितने भी लीडर्स थे, सबको अरेस्ट कर लिया गया, सबको अरेस्ट कर लिया गया। तो इस तरीके से ये जो आंदोलन था ये नेतृत्व विहीन हो गया और नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस इसको ऑफिशियली लॉन्च किया गया, ऑफिशियली लॉन्च डेट थी। लेकिन इससे पहले जितने बड़े नेता नेता थे, इवन गांधी जी भी अरेस्ट हो चुके थे। ओके, तो इस वजह से नेतृत्व विहीन होने की वजह से ये आंदोलन उतना खास इम्पैक्ट नहीं डाल पाया ब्रिटिशर्स के ऊपर। तो हम लोग कह सकते हैं उतना ज़्यादा सक्सेस नहीं रहा जितना हम लोग इससे एक्सपेक्टेशंस करते थे। तो ये भारत छोड़ो आंदोलन का पूरा का पूरा समरी थी, मैंने आपको समराइज़ करके बताया। इससे बाहर I think नहीं पूछेगा भारत छोड़ो आंदोलन से, तो ये क्वेश्चन अब आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन किसकी विफलता के बाद शुरू हुआ था? तो क्रिप्स मिशन आया था 1942 को, 1942 को क्रिप्स मिशन आया, इसको पोस्ट डेटेड चेक कहा गांधी जी ने, और ये जब फेल हो गया तो उसके बाद डायरेक्ट बात क्या स्टार्ट हो गया भारत में, quit India movement. Next question है, the proposal for preamble in draft constitution was given by. तो पहले हम लोग थोड़ा पीछे की तरफ जाते हैं। जब भारतीय संविधान का निर्माण होने लगा था, तो भारतीय संविधान का निर्माण होना कब से स्टार्ट हुआ? 9 दिसंबर। ओके, 9 दिसंबर से स्टार्ट हुआ। 9 दिसंबर को सच्चिदानंद सिन्हा जी को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया, पहली मीटिंग। उसके बाद ग्यारह दिसंबर, ग्यारह दिसंबर को क्या हुआ? 11 दिसंबर को हुई दूसरी मीटिंग। उसी के बाद दो दिन बाद जस्ट 13 दिसंबर को, 13 दिसंबर को तीसरी मीटिंग हुई और इसी मीटिंग में नेहरू जी ने जो थे, जवाहरलाल नेहरू जी ने, इन्होंने एक ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन रखा, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन रखा जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन रखा जो आगे चल के हमारे संविधान का क्या बना, प्रियम्बल बना, हमारे संविधान का प्रियम्बल बना। इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को रखा तो इन्होंने 13 दिसंबर को था, लेकिन ये पास कब हुआ था? तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो पास हुआ था वो 12 जनवरी 1947 को हुआ था। 12 जनवरी 1947 को पास हुआ और यही ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का प्रस्ताव जो गांधी, जो जवाहरलाल नेहरू जी ने रखा था, ये आगे चल के हमारे देश का क्या बना, प्रियम्बल बना। तो आई हो ये प्रियम्बल है हमारे देश का, आप ये पढ़ सकते हैं, हिंदी में भी मैंने लगा दिया है। तो इसके पीछे का मैंने ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ। 13 दिसंबर 1946 को ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन रखा गया जवाहरलाल नेहरू द्वारा, जो कि पास हुआ 12 जनवरी 1947 को। तो ये था ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, जो, जो एक प्रियम्बल का न्यू बोल सकते हैं, वो प्रियम्बल की एक न्यू थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंग्लिश मीडियम वालों के लिए, जिन्होंने इंग्लिश को ऑपरेट किया है एज अ लैंग्वेज अपना एंट्रेंस देने के लिए इंग्लिश पेपर को, तो उनके लिए क्वेश्चन है। वर्ड है पैची, पैची वर्ड है और इसका आपको क्या बताना है, सिनोनिम बताना है, सिनोनिम बना बताना है। तो पैची वर्ड का जो मीनिंग होता है ये होता है इनरेगुलर, कोई भी चीज़ कंपोजिशन, टेक्सचर, इन सभी चीज़ों से इनरेगुलर हो या अनइवन हो, अनरेगुलर हो या अनइवन हो, तो उसको हम लोग पैची बोलते हैं। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे चारों ऑप्शंस में थे में से, तो थर्ड जो ऑप्शन है अनइवन, अनइवन जो ऑप्शन है ये दिख रहा है पैची के एकदम सेम, क्योंकि अनरेगुलर और uneven in composition and texture इन सभी चीज़ों में जो होता है उसको हम लोग पैची बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या सही हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, जो कि है अनइवन। तो I hope ये आपको क्लियर होगा। मैंने और भी पैची के सिनोनिम्स लिख दिए हैं, आप लोग यहाँ पे पैची के सिनोनिम्स अच्छे से पढ़ सकते हैं जितने भी हैं। तो वीडियो अब ये लास्ट क्वेश्चन था। वीडियो को ख़त्म करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इनरोलमेंट या एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप इन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि गांधी जी ने डू और डाई का जो नारा है, जो स्टेटमेंट है, वो कब दिया था। ओके, ये आपको आंसर में देना है।
डू और डाई का नारा गांधी जी ने कब दिया था? तो इस वीडियो के बारे में आप अपनी फीडबैक, कोई भी राय हो, कुछ भी हो तो आप कमेंट बॉक्स में आप आ, बता सकते हैं, अच्छे से आप बताइए। और इसका जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है इसका आंसर आप ज़रूर दीजिएगा, वीडियो को बिना बैक किए हुए। ओके, तो इसका आप आंसर दे सकते हैं।